जर्खन की राजधानी राची में धर्म परिवर्तन का मामला सामने आये हैं जुसके बाद हिंदू समाज के लोग सामने आये हैं जुसमें हिंदू नेता भैरव सिंग पहुँचे हैं और कहा कि जर्खन धर्म परिवर्तन का गड़ बन गया है ऐसे स्तिती में अब खुलियाम प्रलोभन देकर अन्यता भय दिखा कर धर्म परिवर्तन कराने का प्रयास किया जा रहा है आज धर्म परिवर्तन कराते 5 महिलाएं पकड़ी गई है इन महिलाओं ने अपना अपराद स्विकार किया है और कहा है कि उन्हें विदेशों से ऐसा करने के लिए कहा जाता है ये एक अंतराष्टी ये शड़े अंतर है जिसको सबसे अधिक शिकार अभी सिर्फ और सिर्फ जारखंड है ये वही चल रहा था जो पूरे जारखंड को कमजोड करने के लिए सडियंत्र के तहत भोले भाले हिंदू समाज के गरीब लोगों को हमारे सरना समाज का दिवासी समाज के भोले भाले गरीब दलित लोगों को बरगला करके फुसला करके धमका करके या प्रलोभन देव करके किसी ना किसी प्रकार से उनका धरम परिवर्तन करके उनको मिशनरी लोग इसाई धरम में परिवर्तित करना चाहते हैं अभी यह महिलाएं जो यहाँ पर आई हैं यह भी इसी सडियंत का हिस्सा है और इसी के लिए यहाँ पर आई हैं साथ दिनें से लगातार सब्जी मंडी छेत्र में सुख्टेउन अगर थाना के बगल में लगातार ये लोग अपने धरम को परचार परसार कर रही है और हम लोग के गरीब लोग इंदुओं को गरीब अदिवासियों को बहला रही है कि अगर आप इसाही बन जाते हैं अगर में द्वारा इस्टेटमेंट दिए जा रहा है थाना में भी थाना प्रबाई और Being के अगर न१रिया से हुता है और जहारकन में राची में इसका नित्र तो करता कौन है इसके सड्य अंत्र का जो मुख्य आदमी हो कौन है उसको पकड़ करको उसको सजा दिलाने क्या होशकता है?